दोस्तों, क्या आप पशुपालन शुरू करना चाहते हैं? आप भी बकरी पालन, डेयरी पालन या फिर मुर्गी पालन करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। इस वीडियो में आपको सिर्फ आधार कार्ड और बैंक अकाउंट के माध्यम से 10 लाख रुपए तक का लोन कैसे ले सकते हैं और फिर पशुपालन की शुरुआत किस प्रकार कर सकते हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ध्यान से देखना और मैं इतना यकीन दिलाता हूं कि आपने अगर वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देख लिया तो आपको लोन लेने से कोई नहीं टाल सकता। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और रोजाना हमारे इस वीडियो को देखते हैं, रोजाना चैनल पर आते हैं तो आप फिर वीडियो को लाइक कर देना। अब चलिए, मुख्य बात ये रहती है कि आखिर पशुपालन की शुरुआत कैसे कर सकते हैं। एक किसान को पशुपालन शुरुआत करने के लिए पैसों की आवश्यकता होती है और पैसे हर किसान के पास मौजूद नहीं होते हैं, जिसकी वजह से वे पशुपालन की शुरुआत नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको सरकार की ओर से किसान साथियों मुद्रा लोन योजना के तहत लोन तो मिल जाएगा, लेकिन किसान फिर पशुपालन की शुरुआत कैसे कर सकता है। लेकिन शुरुआत करने से पहले किसान को यह जानना जरूरी होता है कि एक किसान पशुपालन के लिए अगर मुद्रा लोन से लोन लेना चाहते हैं तो उसके लिए डॉक्यूमेंट की आवश्यकता सबसे पहले पड़ती है, क्योंकि डॉक्यूमेंट के बिना यानी आईडी प्रूफ के बिना आपको लोन नहीं दिया जाएगा। तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट है जिसमें आधार कार्ड है, दूसरा आपका बैंक अकाउंट है, तीसरा आपका पैन कार्ड है, चौथा आपका पासपोर्ट साइज फोटो है और पांचवा आपकी जहां पर जमीन है उस जमीन का आपका पट्टा होना चाहिए और लास्ट डॉक्यूमेंट में आपका मोबाइल नंबर। अगर आपके पास ये पांच डॉक्यूमेंट उपलब्ध होंगे तो मुद्रा लोन से आप लोन आसानी से ले सकते हैं। और यहां से अगर कोई भी किसान लोन लेता है तो उस किसान को किस्तों में पैसा वापस चुकाना होता है। 50% की किसान को सब्सिडी भी दी जाती है। ये तीन चार ऐसी शर्तें हैं जो किसान के लिए काफी लाभदायक होती है, जिससे किसान को पशुपालन करने में कोई भी प्रकार की दिक्कत नहीं होती है। अब चलिए बात करते हैं कि आखिर मुद्रा लोन क्या है और मुद्रा लोन से लोन कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया, उस पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज ओपन होगा। अब आपको इस पेज पर आपको जो भी जितने भी ये पासपोर्ट साइज फोटो दिखाई दे रही है, इन सभी किसान साथियों ने अपने स्वयं का रोजगार शुरू करने के लिए मुद्रा लोन से लोन लिया है। अगर आपको यकीन नहीं होता है तो किसान साथियों आप इन फोटो पर क्लिक करके एक नया पेज ओपन हो जाएगा और नया पेज ओपन होने के बाद जैसे उमेश कंसल का आप वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ से वीडियो देख सकते हैं और इनके द्वारा कौन सा बिजनेस शुरू किया गया है वो आप इस यहाँ से पूरी जानकारी देख सकते हैं। कोई भी लाभार्थी, जितने भी यहाँ पर आपको वीडियो फीचर्स दिखाई दे रहे हैं, इन सभी ने मुद्रा लोन से लोन लिया है और 50% की सब्सिडी भी प्राप्त की है और अपने बिजनेस की नए सिरे से शुरुआत भी की है। आप भी अगर कोई डेयरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनसे इंस्पायर होकर आप अपने भी बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर लोन लेना है तो नीचे आपको स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, जिसमें शिशु लोन, किशोर लोन और तरुण लोन, ये तीन कैटेगरियों में सरकार ने लोन विभाजित किए हैं। और पहले विभाजित में शिशु लोन है जो आपको पचास हजार तक का लोन दिया जाता है, यानी आपको कम से कम पचास हजार से नीचे नीचे की राशि में आपको लोन दिया जाएगा। और वहीं अगर बात करें किशोर लोन की, तो किशोर लोन में आपको पचास हजार से पांच लाख रुपए का लोन दिया जाता है। अब अगर कोई भी किसान नए सिरे से बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं जिसकी लागत दो लाख रुपया के नजदीक है, तो उस किसान को किशोर लोन वाले सेक्शन पर क्लिक करना होगा। और अगर किसान कोई भी अन्य प्रकार का बिजनेस जो डेयरी पालन से शुरुआत करना चाहते हैं तो उस किसान की कॉस्ट लगभग सात आठ लाख रुपए हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में उस किसान को तरुण लोन वाले सेक्शन पर क्लिक करना होगा। मैं आपको तरुण लोन सेक्शन पर आपको क्लिक करके दिखाता हूं और यहां से किसान को क्या करना है, ये डाउनलोड वाले सेक्शन पर क्लिक करना होगा। ये डाउनलोड वाला सेक्शन क्या है किसान साथियों, यहां पर आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। इस फॉर्म में किसान की आपको जानकारियां भरनी होती है और जानकारी भरेंगे तभी आपको लोन दिया जाएगा। और ये फॉर्म जब आपने अच्छी तरह से फिलअप कर लिया, इतना हार्ड भी नहीं है, नॉर्मल सा एक फॉर्म है, आपने ये सही तरह से भरना होता है। और फॉर्म भरने के बाद अपने नजदीक में विभागीय जो पशु चिकित्सक अधिकारी है उनसे संपर्क करना है। और संपर्क करने के बाद जो आपने यहाँ पर बैंक डिटेल भरी है, जो पैन कार्ड डिटेल या बैंक डिटेल यहाँ पर आपने भरी है, उस बैंक डिटेल से आपकी उसी बैंक में जाना होगा जहां पर आपका बैंक अकाउंट है। और बैंक अकाउंट वहां से होगा तो वहां पर ये फॉर्म सबमिट होगा। उसके बाद आपकी जो भी लोन राशि होगी वो आपके बैंक खाते में सरकार सीधा जमा कर देगी। और फिर आप डेयरी पालन या मुर्गी पालन या बकरी पालन कोई भी बिजनेस करें उसकी शुरुआत कर सकते हैं। पशुपालन के लिए आज के समय में मुद्रा लोन स्कीम सबसे बेस्ट बताई जा रही है, क्योंकि मुद्रा लोन में किसान को सब्सिडी अलग से दी जाती है, ब्याज दर कम होती है और पैसा सभी पैसा किस्तों में चुकाना पड़ता है, जिसकी वजह से ये मुद्रा लोन स्कीम सबसे बेस्ट बताई जा रही है। 2024 और 25 में फाइनेंशियल ईयर में सबसे ज्यादा किसान साथियों ने आवेदन किया है और अब कोई भी किसान आवेदन करना चाहता है तो वो जल्द ही इस पोर्टल पर आकर आवेदन कर सकते हैं। मुद्रा लोन की पूरी जानकारी यहां से पहले किसान साथी पढ़ें और उसके बाद लोन की प्रोसेस पूरा करें और पैसा सीधा आपके बैंक खाते में आ जाएगा। तो पैसे का झंझट बिल्कुल नहीं है, केवल आपको पैसों से अपने बिजनेस की शुरुआत करनी है, जिसमें आज के video में बताया है पशुपालन। अब पशुपालन मैंने इसलिए बताया है कि पशुपालन हर किसान के लिए जरूरी होता है, क्योंकि किसान तो ऑनलाइन आवेदन करके पशुपालन की शुरुआत कर सकता है, क्योंकि गांवों के किसानों के लिए पास जमीन होती है, जिसकी वजह से लोन लेना ज्यादा कठिन नहीं होता है, क्योंकि उनके पास जमीन होगी तो उन पशुओं का पालन पोषण करना, उनको हरे चारे की समस्या बिल्कुल नहीं रहेगी। सरकार से लोन लेकर वो अपने बिजनेस की नए सिरे से शुरुआत कर सकते हैं। जो भी किसान आवेदन करेगा उसकी राशि सीधे उनके बैंक खातों में चली जाएगी। तो किसान साथियों, हमने इस video में प्रधानमंत्री मुद्रा लोन से pashupalan loan कैसे लिया जाता है, इसकी इंफॉर्मेशन किसान को समझाने की पूरी कोशिश की है। फिर भी कोई भी किसान भाई के डाउट या सवाल है तो किसान साथी कमेंट करके पूछ सकते हैं। मुद्रा लोन की पूरी जानकारी यहां से समझ सकते हैं, इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन में है। अब मैं ये समझता हूं कि ये जानकारी किसान को अच्छी तरह क्लियर हो गई है और अगर कोई भी डाउट फिर भी हो तो आप कमेंट करके पूछिए, आपको पूरी अच्छी तरह से समझाया जाएगा नए video में। हम यही चाहते हैं कि हमारे देश के जो भी किसान नए सिरे से कोई भी बिजनेस शुरू करें, उसको, उस किसान को सही इंफॉर्मेशन हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से दी जाए, ताकि किसान को कहीं भी इधर उधर चक्कर काटने की आवश्यकता ना रहे, किसी भी प्रकार की किसान, किसान को दिक्कत ना रहे। इसी उद्देश्य के साथ हमने ये चैनल शुरू किया है। तो आप किसान साथियों सपोर्ट जरूर कीजिए। ऐसी नई जानकारी के साथ एक बार फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए किसान साथियों जय हिंद, जय भारत।